Hello friends, मेरे यूट्यूब चैनल VS ज्ञान में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको जिस विषय में जानकारी देने वाला हूं या फिर जो सिखाने वाला हूं वो आपको वीडियो का थंबनेल देख के पता चल गया होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप उस विषय में कंप्लीट जानकारी लेना चाहते हैं या फिर सीखना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि सरकारी योजना से जुड़ी जानकारी मैं अपने यूट्यूब चैनल पर लेके आता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स, अब मैं वीडियो को शुरू करता हूँ।
दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पर टाइप करना है पी एम यू आई और सर्च कर देना है। पहला लिंक आ जाएगा आपके सामने पी एम यू आई होम, इसी लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का पोर्टल आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको नीचे आना है, नीचे यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे कौन-कौन लोग एलिजिबल है वो बताया गया है, जिसमें सबसे पहले बताया गया है कि इस योजना का लाभ सिर्फ और सिर्फ महिला लोग जो है ले सकते हैं, महिला जो है अप्लाई कर सकते हैं। किस किस कैटेगरी के लोग अप्लाई कर सकते हैं वो भी दोस्तों यहाँ पर जो है बताया गया है, ठीक है। जिसके बाद सेकेंड पॉइंट में बताया गया है कि जो एज है वो अठारह साल से ऊपर होना चाहिए या फिर अठारह साल होना चाहिए, ठीक है। इससे कम वाले अप्लाई नहीं कर सकते और घर में कोई दूसरा एलपीजी गैस कनेक्शन नहीं होना चाहिए। ये तीन पॉइंट दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि ये लोग जो है एलिजिबल हैं। उसके बाद डॉक्यूमेंट्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा वो आप देख सकते हैं। जो मेन डॉक्यूमेंट है वो है आपका राशन कार्ड, आधार कार्ड हो गया, एड्रेस प्रूफ में दोस्तों आप आधार कार्ड दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बैंक अकाउंट, बस ये तीन चीज़ें आपके पास होना चाहिए, यानी आधार कार्ड और आपका जो है राशन कार्ड और बैंक अकाउंट, ठीक है, ये तीन डॉक्यूमेंट लगेगा। अब यहाँ पर फॉर्म्स के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको केवाईसी फॉर्म मिल जाता है, हिंदी के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। इस तरह का दोस्तों आपको फॉर्म मिलेगा। अगर आप ऑफलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो इस फॉर्म का आपको प्रिंट आउट निकाल लेना है, भर लेना है। उसके बाद जो आपके नियर बाई गैस एजेंसी है वहाँ पर ले जाकर दोस्तों जमा कर सकते हैं। उसके बाद वहाँ से भी जो है आसानी से आपको कनेक्शन मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आप Online अप्लाई करना चाहते हैं तो Online का प्रोसेस भी मैं आपको चलिए बता देता हूँ, ठीक है। उसके लिए दोस्तों आपको पोर्टल के होम पेज पर चले आना है। यहाँ पर ऊपर आप देखेंगे तो अप्लाई फॉर उज्ज्वला कनेक्शन दिया, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद क्लिक here वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब किस कंपनी का आपको कनेक्शन चाहिए वो आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। अगर आप एचपी का लेना चाहते हैं तो एचपी के आगे अप्लाई का जो बटन है इसी पर क्लिक करना है। इस तरह से दोस्तों एचपी का पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको उज्ज्वला बेनिफिशरी कनेक्शन को सबसे पहले सेलेक्ट कर लेना है इस प्रकार से, ठीक है। उसके बाद नीचे आना है, I accept के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों ये एक्सेप्ट हो जाएगा।
अब यहाँ पर आपको अपना जो डिस्ट्रीब्यूटर है उसे सेलेक्ट करना है, तो लोकेशन वाइज के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने स्टेट का नाम सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट का नाम आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, डिस्ट्रीब्यूटर का नाम सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पर दोस्तों डिस्ट्रीब्यूटर का पूरा डिटेल आ जाएगा। उसके बाद बस आपको यहाँ पर करना क्या है, नेक्स्ट वाला जो बटन है इसी पर क्लिक कर देना है। आपके सामने दोस्तों जो ऑनलाइन फॉर्म है ये ओपन होकर आ जाएगा। इसी फॉर्म को दोस्तों आपको भरना है अप्लाई करने के लिए, ठीक है। तो फॉर्म को ध्यान से भरना है, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले आप जो है कैंडिडेट का आधार नंबर यहाँ पर टाइप करेंगे जिसका आप अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर फुल नेम जो है टाइप करना है, फर्स्ट नेम यहाँ पर, मिडल नेम दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप करना है, लास्ट नेम यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद जो डेट ऑफ बर्थ है वो कैलेंडर में से आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको कास्ट सेलेक्ट कर लेना है, जो भी कास्ट है, ठीक है। जिसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है, यहाँ पर राशन कार्ड का डिटेल आपको देना है। तो सबसे पहले राशन कार्ड का इशू डेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद राशन कार्ड नंबर आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद आप यहाँ से नीचे आएंगे तो यहाँ पर कनेक्शन एड्रेस आपको देना है, जिसमें लोकेशन टाइप में रूरल है या फिर अर्बन है वो आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है, इस प्रकार से। उसके बाद नीचे एड्रेस में सबसे पहले बिल्डिंग नंबर या फिर हाउस नंबर टाइप कर देना है। स्ट्रीट नेम यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। टाउन सिटी का नाम यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जिसके बाद पिन कोड जो आपका है उसे यहाँ पर टाइप कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी देना है और यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देना है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों बैंक का अकाउंट डिटेल देना है, ठीक है। इसमें दोस्तों यहाँ पर दो ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आपके बैंक अकाउंट में आधार एनपीसीआई लिंक है तो ऐसे में सिर्फ आधार नंबर यहाँ पर दे देंगे ना तो भी दोस्तों काम हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर पूरा बैंक अकाउंट का डिटेल देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आधार एनपीसीआई लिंक नहीं है, आधार कार्ड लिंक नहीं है बैंक अकाउंट में, तो ऐसे में दोस्तों आपको बैंक अकाउंट का डिटेल देना होगा, तो यहाँ पर आप दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों आज के समय में आधार कार्ड ही ज़रूरी है, तो अगर आप देना चाहते हैं तो आईएफएससी नंबर यहाँ पर आपको टाइप कर देना है, अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, कंफर्म करना है दोबारा से डाल के, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना नेम टाइप करना है जो बैंक अकाउंट में आपका नेम दिया हुआ है, तो ये सारी डिटेल आप देंगे। उसके बाद यहाँ पर एलपीजी कनेक्शन डिटेल में 14 केजी रहेगा। यहाँ पर जो है प्रूफ ऑफ एड्रेस आपको सिलेक्ट करना है, तो इसमें दोस्तों अलग-अलग डॉक्यूमेंट दिया है, तो आधार कार्ड को यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेना। आधार कार्ड नहीं है तो आपका काम नहीं हो पाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो है आधार नंबर टाइप कर देना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, जिसमें दोस्तों आधार कार्ड को सबसे पहले यहाँ पर अपलोड करना है। सिलेक्ट फाइल के ऊपर क्लिक करके डॉक्यूमेंट का जो साइज़ है वो 300 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद जो आपका एड्रेस प्रूफ है, यानी कि जो भी डॉक्यूमेंट आपने यहाँ पर सेलेक्ट किया है उसे दोस्तों यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है सिलेक्ट फाइल के ऊपर क्लिक करके, समझ गए। उसके बाद पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आपको देना है जिसका साइज़ 50 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो उसे आपको यहाँ पर अपलोड करना है, जिसका आप अप्लाई कर रहे हो उसका पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो रहेगा, ठीक है। उसे अपलोड करने के बाद अब यहाँ पर दोस्तों लास्ट डॉक्यूमेंट राशन कार्ड आपको देना है। जो आपका राशन कार्ड है उसे दोस्तों यहाँ पर अपलोड कर लेना है, ठीक है। ये चार डॉक्यूमेंट यहाँ पर आपका लगेगा, तीन डॉक्यूमेंट एक फ़ोटो, ठीक है। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर फैमिली मेम्बर्स का डिटेल आपको सेलेक्ट करना है, तो कितने फैमिली मेम्बर है वो आपको यहाँ पर चूज़ करना है इस प्रकार से। उसके बाद सबका जो डिटेल है वो आपको इस बॉक्स के अंदर फिलअप करना है, ठीक है। फिलअप करने के बाद नीचे यहाँ पर ऐड मेंबर का ऑप्शन दिया है, इस पर क्लिक करके और भी मेंबर का डिटेल ऐड कर सकते हैं, समझ गए। उसके बाद नीचे आना है, बस आपको जो डिक्लेरेशन है इसे I accept कर लेना है और सबमिट के बटन पर क्लिक करके सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही दोस्तों आपका यहाँ पर सारा काम खत्म हो जाता है। अब आपको वेट करना है, जो डिस्ट्रीब्यूटर आपने सेलेक्ट किया है उसकी तरफ से आपको कॉल आ जाएगा, जिसके बाद दोस्तों आपको एजेंसी पर जाकर कनेक्शन जो है ले लेना है। वहाँ पर दोस्तों आपको जो है उज्ज्वला कनेक्शन मिल जाएगा, समझ गए। अगर दोस्तों आपको कॉल नहीं आता है तो ऐसे में आप खुद कॉन्टैक्ट कर सकते हैं डिस्ट्रीब्यूटर को। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप ऑफलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कर देना। Thank you दोस्तों, बाय बाय एंड टेक केयर।